ओम श्यान्ति, 29 नवंबर 2022 के महवाक्य हैं, मीठे बच्चे, तुम्हें मनुष्य से देवता बनना है, इसलिए दैवी फजीलत धारन करो, आसूरी अवगुणों को छोड़ते जाओ, पावन बनो प्रशन, देवी मैनर्स धारन करने वालों की परक, किस एक बात से हो सकती है, उतर, सर्विस से, कहां तक पतित से पावन बने हैं, और कितनों को पावन बनाने की सेवा करते हैं, अच्छे पुरुशार्थी हैं, या अभी तक आसूरी अवगुण हैं, यह सब सर्विस से पता चलता है, तुमारी यह इश्वर्य मिशन है ही, देवी फजीलत सिखलानी की, तुम शिरीमत पर पतित मनुश्य को पावन बनाने की सेवा करते हो, गीत, ओम नमो शिवाई, ओम श्यान्ती, भक्ति मार्क में महिमा करते हैं शिवाई नमे, उंच्छे उंच्छ शिव, उनको ह इश्यू परमात्माई नमेह कहा जाता है, ब्रह्मा देवताई नमेह, विश्नु देवताई नमेह कहा जाता है, और शिव परमात्माई नमेह, फर्क हुआना, परमात्मा एक है वह उंचते उंच है, उनकी महिमा भी उंच है, इसमें उंचे ते उंचा करतव्य करते हैं, उ काम भी उँच एंँच है और किसको परमात्मा नहीं कहते परमात्मा के लिए यह गायन धे थे पतित पावन आते भी हैं पतित दुनिया और पतित शरीर में सुख्षवतम्वासी प्रजा पिता ब्रह्मा इसमें प्रवेश कर कहते हैं मैं बहुत जन्मों के अंत वाले साधारण मनुश्य तन में प्रवेश करता हूं सुक्षम अतनवासी संपूरण ब्रह्मा में नहीं आती हैं खुद कहते हैं इनके बहुत जन्मों के अंत के जन्म में आता हूं बहुत जनम लेते ही हैं राधे कृष्ण उनके बहुत जनमों के अंत का जनम साधारन है ऐसे तो कहते नहीं है कि मैं पावन शरीर में प्रवेश करता हूं भगवानु वाज मैं साधारन तन में आता हूं अब भगवान जरूर आकरके इस साधारण तन द्वारा आत्माओं को बैट समझाते हैं कि मैं परमपिता परमात्मा हूं मैं कृश्ण की आत्मा नहीं हूं ना ब्रह्मा विश्णु शंकर की आत्मा हूं मैं परम पिता परमात्मा हूं, जिसको शिव परमात्माई नमेह कहा जाता है मैं इसमें आया हुआ हूं, मैं सुक्षवतनवासी ब्रह्मा में प्रवेश नहीं करता हूं मुझे तो यहां पतीतों को पावन बनाना है, मेरे दवारा ही वह सुक्षम वतनवासी ब्रह्मा पावन बना है, इसलिए उनको सुक्षम में दिखाया है, कितना अच्छी रिती समझाते हैं, परन्तु मनुष्य सुनी अन्सुनी कर उल्टी बातों पर चलते रहते हैं, आसुर बुद्धी से सुने, तो संशे सब मीट जाएं, त्रिमूर्ती का चित्र दिखाने बिगर समझाना मुश्किल है, उन्होंने त्रिमूर्ती ब्रह्मा नाम रख दिया है, तो कि श्यू बाबा प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया की रचना रच्ते हैं, तुम ब अच्छा पुरुशार थी है, इनमें अजुन अवगुण है, देवताओं में दैवी गुण थे, हर एक अपने आसूरी गुण और उन्हों के दैवी गुण वर्णन करती हैं, अभी आसूरी अवगुणों को छोड़ना है, नहीं तो उच्पद नहीं पास सकेंगी, बाप स समझाते हैं बच्चे दैवी गुण धारन करो, खान पान चलन में फजीलत चाहिए, पतित मनुश्यों को बद फजीलत कहेंगी, देवताओं फजीलत वाली हैं, तब तो उन्हों का गायन है, हर एक को पुरुशार करना है, जो करेगा सो पाएगा, अब भगवान तुमको सह पहज राजयोग और ज्ञान सिखला रही हैं, ज्ञान सागर एक बाप है जो तुमें ज्ञान स देकर सद्गती में ले जाती हैं, उन्हें ही सुखदेव भी कहा जाता है, तो यहां के सब बाते न्यारी हैं, जो ब्रामन बनने वाली होंगे, उन्हों की ही बुद्धी में य बनाया है, बोलो इन बातों को बैठ कर समझो, हम तुमको इनके 84 जन्मों की कहानी सुनाएं, सब ब्रह्मा कुमार कुमारियां पावन बन देवता बन जाएंगे, पावन बनने विगर वर्सा मिल नी सकता, भगवान उचे ते उच निराकार्श्यू बाबा है, वर्सा देने के लिए जरूर ब्रह्मा तन में आएगा, यह प्रजापिता ब्रह्मा है, सुक्षवतन वासी ब्रह्मा को प्रजापिता नहीं कहेंगे, वहां थोड़े ही प्रजा रचेंगे, हम ब्रह्मा कुमार कुमारियां साकार में हैं, तो प्रजापिता ब्रह्मा भी साकार में हैं, यह राज आकर समझो, हम इस दादा को भगवान नहीं कहते। यह प्रजा पिता है, इनके तनमिष श्युबाबा आते हैं पावन बनानी। यहां कोई पावन है नहीं, त्रिमूर्ती श्युव के बदले त्रिमूर्ती ब्रह्मा कह दिया है। परंतु त्रिमूर्ती ब्रह्मा का कोई अर्थ नहीं है। ब्रह्मा को मनुश्यों का रजयता भी कहती हैं, इसले प्रजा पिता कहा जाता है। इसमें वह निराकार प्रवेश कर वर्सा देती हैं। सुक्षवतनवासी ब्रह्मा पावन है, वह पतित से पावन बनती हैं, हम ब्रामन भी पतित से पावन देवता बनती हैं, शियो परमातमाई नमह कहा जाता है, ब्रह्मा विश्नु शंकर को देवता कहा जाता है, भगवान ही भगतों का रक्षक है, वही सबको सद्गती देंग पतित पावन है तो जरूर आकर पतितों को पावन बनाएंगे पहले पहले पावन है लक्षमी मारायन वे जरूर पुनर जनम लेते होंगी 84 जनम पूरे होने से फिर साधारण मनुष्य बन जाते हैं उनमें फिर बाप प्रवेश करते हैं तो यह व्यक्त ब्रह्मा वह अव्यक्त ब्रह्मा सुक्षा वतन में सृष्टी नहीं रचे जाती है अकसर करके लोग इस बात पर मुझते हैं तो तुमको समझाना है बाप कहते हैं मैं बहुत जनमों अर्थार 84 जनमों के अंत के जनम में प्रवेश्ट करता हूं भारत में पहले देवी देवता आए वह फिर पिछाडी में हो जाएंगे फिर पहले वही जाकर देवी देवता बनेंगे विराट रूप का चित्र भी जरूर होना चाहिए बच्चों ने अर्थ सहित बनाया है ब्रामन चोटी देवता सिर चैत्रिय भुजाई वैश्चे पेट शुद्र पैथ शुद्र के बाद फिर ब्रामन वर्णों का भी चक्र हुआना ये भी समझाना और समझना है बाबा ने बहुत बार समझाया है कि अकबार में पढ़ता है फलाना स्वर्ग वासी हुआ तो उनको चिठी लिखनी चाहिए कि स्वर्ग वासी हुआ तो जरूर नर्क में था और अब है ही नर्क तो जरूर पुनरजनम नर्क में लेंगे अगर स्वर्ग में गया फिर तुम उनको बुलाकर नर्क का बोजन क्यों खिलाती हो तुम रोते क्यों हो परन्तु इतने बुद्धी नहीं है जो समझे की स्वर्ग की स्थापना तो बापी आकर करते है राजयोग सिखलाते है तुम ब्रामन संगम पर बाप से वर्षा ले रहे हो बाकी सब है कल्यूमी संगम पर आत्मा परमात्मा मिल रहे है इसको कुम्ब का मेला कहा जाता है तुम ग्यान गंगाएं ग्यान सागर से निकली हो भक्ति में समझते हैं गंगा में सनान करने से पावन बन जाएंगी पावन बनाना तो तुमारी मिशन का करतव्य है यह है इश्वरीय मिशन तुम्ही पतीत मनुष्य को पावन देटा बनाते हो श्रीमत पर स्रेक्रष्न पतित पावन नहीं है वह पूरे 84 जनम लीती है पहले है लक्ष्मी, नारायन, फिर अंत में ब्रह्मा सरस्वती, आधी देव, आधी देवी बनती हैं अभी ये बाते किसने समझाई? श्यू पर्मात्माई नमह गाते भी हैं ये परमपिता पर्मात्मा आपकी गत्मत सबसे न्यारी है वेह श्रीमत देते हैं गती के लिए, गती और सत्दगती, दुर्गती वालों की सत्दगती करने वाला, उनकी श्रीमत सब मनुष्यों से न्यारी है, बाकि भकते मार्ग है घोर रातरी, आधा कल्प है ज्यान दिन, शुबाबा कहते हैं मैं अंधियारी रात में आता हूं रात को दिन बनानी यह ज्ञान एक ही ज्ञान सागर श्यू बाबा के पास है रिशी मुनियादी सब कहते आएं हैं कि परमात्मा बेयंध है बाप को नहीं जानते तो गोया नास्तिक ठेहरी आधा कलफ है नास्तिक आधा कलफ है आस्तिक तुम अब बाप को बाप की रचना के आदि मद्द्य अंत को जानते हो और कोई नहीं जानते इसले कहा जाता है निधन की अनेक धर्म अनेक मते हो गई है अब आप कहते हैं इस पुरानी दुनिया का सन्यास करना है याद करना है शान्ती धाम, सुक धाम को जितना याद करेंगे उतना उच्पद पाएंगे ग्रिस्ट वहवार में भल रहो सिर्फ पवित्र बनो धन्दे बिगर ग्रिस्ट कैसे चलेगा सिर्फ पवित्र बनना है और बाप को याद करना है बाप कहते हैं मैं सोनार भी हूँ तुम्हारी आत्मा और शरीर दोनों ही पति थें इसले तुम्हारी आत्मा जब पावन बनी तब फिर शरीर भी पावन मिली सच्चे सोने का जेवर भी ऐसा बनी गाना अब तो आत्मा और शरीर दोनों ही आईरन एजड हैं फिर पावन बनाने की युक्ति बाप बताते हैं इसलिए कहते हैं तुम्हारी गत्मत शिरिमत सबसे न्यारी है अभी तुम जानते हो यह सद्गती का रास्ता कोई बतला नहीं सकते हैं गायन होता है तो जरूर कुछ करके गई हैं अभी कल्यूग है फिर सत्यूग होना है संगम पर तुम बैठे हो तुम ब्रह्मा वंशी ब्राह्मन हो कमल फूल समान पवित्र रहते हो तुम्हारी माया के साथ युद्ध हैं माया से ही कई फेल हो जाते हैं काम का घुंसा जोर से लगता है बाप कहते हैं खबरदार रहो अगर गिरा तो फिर किसी को कह नहीं सकेंगे कि काम महाशत्रू है बाप कहते हैं फिर भी पुरुशात करो एक बार हराया दूसरी बार हराया फिर अगर तीसरी बार हराया तो खतम पद ब्रिश्ट हो जाएगा प्रतिग्या की है तो उ बनना चाहिए परंतु सब तो प्रतिग्या पर कायमनी रहते हैं गिरते भी रहते हैं कोई फिर बाप को जोड़ भी देते हैं बहुत भागने वाले भी हैं अंत में तुमको पूरा साक्चातकार होगा कि कौन क्या बनेंगी पुरुशार्थ पूरा करना चाहिए जो दुख द देते हैं वह दुखी होकर मरते हैं बाप तो सबको सुख देने वाला है तुमारा भी काम है सबको सुख देना करमणा में भी किसको दुख दिया तो दुखी होकर मरेंगी पद भी ब्रश्ट हो जाएगा बेहद के बाप के साथ पूरा फर्मान बरदार वफादार होकर रहन अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार गुड मोर्निंग और नमस्ते जी दहारणा के लिए मुख्य सार पहला पोइंट बाप के साथ वफादार फर्मान बरदार होकर रहना है कभी किसी को दुख नहीं देना है दूसरा पोइंट बाप से पूरा वर्सा लेने के लिए पवित्र बनने का पुरुशार्थ करना है काम की चोट कभी नहीं खानी है इससे बहुत साथान गहनन है वर्दान मालिक पन की स्मृत्ती से शक्तियों को ओर्डर परमान चलाने वाले स्वराजय अधिकारी भव विस्तार बाप द्वारा जो भी शक्तियां मिली हैं उन सर्व शक्तियों को कारिय में लगाओ समय पर शक्तियों को यूज करो सिर्फ मालिक पन की स्मृत्ती में रहकर फिर ओर्डर करो तो शक्तियां आपका ओर्डर मानेंगी अगर कमजोर होकर ओर्डर करेंगे तो नहीं मानेंगी बाप दादा सभी बच्चों को मालिक बनाते हैं कमजोर नहीं सब बच्चे राजा बच्चे हैं क्योंकि स्वराज्य आपका बर्थ राइट है यह बर्थ राइट कोई भी छी नहीं सकता स्लोगन त्रिकाल दर्शी स्थिती में स्थित रहकर हर कर्म करो तो सफलता मिलती रहेगी मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य अब यह जो हम कहते हैं कि प्रबू हम बज्जों को उस पार ले चलो उस पार का मतलब क्या है? लोग समझते हैं उस पार का मतलब है जनम मरण के चकर में ना आना अर्थार्त मुक्त हो जाना अब ये तो हुआ मनुश्यों का कहना परंतु वो कहता है बच्चों सच मुझ जहां सुख शान्ती है दुख अशान्ती से दूर है उसको कोई दुनिया नहीं कहते जब मनुश्यों सुख चाहते हैं तो वो भी इस जीवन में होना चाहिए अब वो तो सत्यूगी वैकूंट देवताओं की दुनिया थी जहां सरवदा सुखी जीवन थी उसी देवताओं को अमर कहते थी अब अमर का भी कोई अर्थ नहीं है ऐसे तो नहीं देवताओं की आयू इतनी बड़ी थी जो कभी मरते नहीं थी अब ये कहना उन्हों का रोंग है क्योंकि ऐसे है नहीं उनकी आयू कोई सत्यूग त्रेता तक नहीं चलती है परंतु देवी देवताओं के जनम सत्यूग त्रेता में बहुत हुई है 21 जनम तो उन्होंने अच्छा रज्यक चलाया है और फिर 63 जनम द्वापर से कल्यू के अंध तक टोटल उन्हों के जनम चड़ती कलावाले 21 हुई और उतरती कलावाले 63 हुई टोटल मनुष्य 84 जनम लेते हैं बाकि ये जो मनुष्य समझते हैं कि मनुष्य 84 लाख योनिया भोगते हैं ये कहना भूल है अगर मनुष्य अपनी योनि में सुख दुख दोनों पार्ट भोग सकते हैं तो फिर जानवर योनि में भोगने की जरूरत ही क्या है अब मनुष्यों को ये नोलेज ही नहीं मनुष्य तो 84 जनम लेते हैं बाकी पर जानवर पशू पंची आदी टोटल 84 लाख योनिया हो सकती हैं अनेक किसम की जैसे पैदाईश है उसमें भी मनुष्य मनुष्य योनि में ही अपना पाप पुन्य भोग रही हैं और जानवर अपनी योनियों में भोग रही हैं ना मनुष्य जानवर की योनि लेता और ना जानवर मनुष्य योनी में आता है मनुष्य को अपनी योनी में भोगना भोगनी पड़ती है तो दुख सुख की मैसूसता आती है ऐसे ही जानवर को भी अपनी योनी में सुख दुख भोगना है मगर उनों में यह बुद्धी नहीं कि यह भोगना किस कर्म से हुई है उनों की भोगना को भी मनुश्य फील करता है क्योंकि मनुश्य है बुद्धीवान बाकी ऐसे नहीं मनुश्य को 84 लाख योनिया भोगते हैं जड जाड भी योनी लेते हैं ये तो सहज और विवेक की बात है कि जड जाड ने क्या कर्म अकर्म किया है जो उनों का हिसाब किताब बनेगा जैसे देखो गुरु नानक साहब ने ऐसे महवाक के उचारण किये हैं अंतकाल में जो पुत्तर सिम्रे ऐसे चिंता में जो मरे सुवर की योनी में वलवल उतरे परन्तु इस कहने का यह मतलब नहीं कि मनुश्य कोई सुवर की योनी लेता है परन्तु सुवर का मतलब यह है कि मनुश्यों का कार्य भी ऐसा होता है जैसे जानवरों का कार्य होता है बाकि ऐसे नहीं कि मनुश्य को जानवर बनते हैं अब यह तो मनुश्यों को डराने के लिए शिक्षा देते हैं तो अपने को इस संगम समय पर अपनी जेवन को पल्टाए पाप आत्मा से पुन्य आत्मा बनना है अच्छा ओम शान्ती